हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग हिंदी ग्रामर में चैप्टर नंबर 12 की रीडिंग करेंगे, जिसका नेम है समुच्चय बोधक, जिसे हम कहते हैं कंजक्शन। कंजक्शन का अर्थ होता है या समुच्चय बोधक वो शब्द होते हैं जो दो सेंटेंसेस को आपस में जोड़ते हैं, जो दो वाक्यों को आपस में जोड़ें वो क्या हो जाते हैं, समुच्चय बोधक। ठीक है, तो हम जैसे डायग्राम में देख रहे हैं, सीमा और गीता बहनें हैं, तो सीमा और गीता को एक शब्द आपस में जोड़ रहा है, वो क्या है, और। आपसे निवेदन है कि आप हमारे साथ चलें, अर्थात आपसे निवेदन है, ये एक सेंटेंस हो गया, आप हमारे साथ चलें ये एक सेंटेंस हो गया। अगर हम इन सेंटेंस को जोड़ेंगे तो हम क्या शब्द ऐड कर देंगे कि आपसे निवेदन है कि आप हमारे साथ चलें। नेक्स्ट है, राजन बीमार है अतः वह आराम कर रहा है, या फिर इसीलिए वह आराम कर रहा है, तो ये क्या हो गया, इनका एक कंजंक्शन हो गया, यानी कि समुच्चय बोधक हो गया। सर्दी हो रही है लेकिन चिंटू बारिश में बाहर खेल रहा है, लेकिन क्या वर्ड हो गया, लेकिन कौन सा वर्ड हो गया, समुच्चय बोधक। ठीक है, इन वाक्यों में और, की, अतः और लेकिन शब्द दो शब्दों अथवा वाक्यों को परस्पर जोड़ रहे हैं, ये शब्द समुच्चय बोधक अवयव कहलाते हैं। अगर हम इसकी डेफिनेशन की बात करें तो दो शब्द, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों अथवा अथवा उपवाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं उन्हें हम समुच्चय बोधक अवयव कहते हैं। अब हम बात करते हैं समुच्चय बोधक अवयव के भेद, काइंड्स ऑफ कंजक्शन। समुच्चय बोधक अवयव के निम्नलिखित भेद होते हैं। समुच्चय बोधक अवयव के चार भेद होते हैं, एक संयोजक, विकल्पक, विरोध सूचक, परिणाम सूचक। ये देखने में कठिन लग रहे हैं, बट जब हम इनके बारे में पढ़ेंगे तो ये अपने आप इनके नाम से डिफाइन हो जाएगा कि ये क्या कह रहे हैं। जैसे संयोजक, संयोजक का अर्थ होता है कि दो सेंटेंसों को जोड़ना। ठीक है, वे अवयव, ये अवयव दो या दो से अधिक शब्दों, उपवाक्यों और वाक्यों को जोड़ने, ठीक है, में प्रयुक्त होते हैं। उदाहरण के लिए हम अगर बात करें तो जैसे गौरव और मनोज बाजार जा रहे हैं, तो गौरव और मनोज और क्या हो गया, संयोजक हो गया। शेफाली एवं रश्मि दोनों साथ पढ़ती हैं, तो ये भी क्या हो गया, इसमें संयोजक शब्द हो गया। अगर अब हम बात करें विकल्पक की, ये इसके दो और एग्जाम्पल है, आप अपनी बुक से पढ़ लीजिएगा। अगर हम विकल्पक की बात करें तो देखिए, ये अवयव दो या दो से अधिक शब्दों, उपवाक्यों, वाक्यों में से किसी एक का निषेध या ग्रहण कर, करने का बोध करते हैं। जैसे या, या तो, न अथवा, नहीं तो, या या, या तो, न, चाहे आदि। अब फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं इसमें दिया गया है उदाहरण के लिए, चाहे आम लो या चाहे सेब, तो ये क्या हो गया, विकल्पक हो गया कि नहीं हो गया। विकल्पक, विकल्पक का मत, मतलब समझ में आया आपको, विकल्पक क्या हुआ। विकल्पक का मतलब हो गया चाहे तो आम ले लो चाहे सेब ले लो, ठीक है, या तो अंदर जाओ या बाहर जाओ, तो कोई एक चीज चूज करो इसमें से। ना तो सीमा आई ना रश्मि आई, नौकर अथवा नौकर फल अथवा सब्जी लाएगा, या तो फल लाएगा या क्या लाएगा, सब्जी लाएगा, तो विकल्पक हो गया। अब देखो विरोध सूचक, विरोध सूचक मतलब होता है कि किसी का विरोध करना, ठीक है। दो अवयव दो वाक्यों के विरोध प्रदर्शित करते हैं और उनमें से किसी एक वाक्य का निषेध ग्रहण का बोध कराते हैं, जैसे बल्कि, किंतु, अपितु, लेकिन, मगर, फिर भी, वरन आदि। अगर हम उदाहरण से एक्सप्लेन करें तो देखिए बता रहा है, बताया जा रहा है, उसे मत बुलाओ बल्कि स्वयं चले जाओ। हम क्या कर रहे हैं, हम किसी को विरोध दे रहे, विरोध का सूचक, विरोध भी कर रहे हैं और हम किसी को सूचक सूचक भी कर रहे हैं, किसी को इंडिकेट भी कर रहे हैं कि उसे मत बुलाओ बल्कि क्या करो, स्वयं चले जाओ। चेतना आई थी किंतु सविता से मिल ना सकी। छुट्टी नहीं है लेकिन मैं जरूर जाऊंगा। मैंने बहुत मेहनत की है फिर भी अच्छे अंक ना ला सका। ठीक है, तो ये हो गया आपका विरोध सूचक। अगला है आपका परिणाम सूचक। क्या कहता है, इसमें दूसरा वाक्य पहले वाक्य के परिणाम स्वरूप है, जैसे यद्यपि, तथापि, इसलिए। ठीक है, परिणाम सूचक अवयव भी तीन प्रकार के होते हैं, संकेत, कारणवाचक, उद्देश्यवाचक। तथापि, संकेतवाचक में क्या आएगा, तथापि, यदि, तो, जो, तो, यद्यपि आदि। कारणवाचक में क्या आएगा, इसीलिए, क्योंकि, जो कि, जू की आदि। उद्देश्यवाचक क्या कहेगा, ताकि, जिससे कि, यद्यपि, तथापि आदि। उदाहरण के लिए, मैं घर देर से निकला इसीलिए समय से पहुंच ना सका। तो कौन सा हो गया, परिणाम, क्योंकि परिणाम ही तो निकला ना इसमें कि मैं घर से देर से निकला इसीलिए मुझे देर हो गई जाने में, तो इसका परिणाम क्या हुआ कि मैं घर से देर से निकला था इसीलिए मैं देर से पहुंचा। आज स्वास्थ्य खराब था अतः स्कूल नहीं गया, तो मेरी तबीयत खराब होने के का कारण क्या हुआ कि मैं स्कूल नहीं गया, तो परिणाम निकल आया। मैं तुमसे मिलने नहीं आ सका क्योंकि समय नहीं मिल पाया। ध्यान से चलो ताकि गिर जाओगे। तो ये था आपका चैप्टर समुच्चयबोधक यानी कि कंजक्शन। क्लियर है?